सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट हलो डियर विवर्स आज हम क्लास 6 का पहला चेप्टर फूड वियर दस इट कम फ्रॉम को डिस्कस करेंगे फिर्स्ट ऑफ ओल हमें पता होना चाहिए फूड होता है और फूड कहलाता है अब हमें पता चल गया फूड क्या होता है तो अगला कोशन हमारे माइन में राइस होता है कि इसका क्या हमारे बोडी में उपयोग है हमारे अंडर्जोड टिशू अगया है या फिर हमारे सेल्स को रिपेर करने में भी पूड का यूज होता है to provide resistance and protection against disease from infections तो यह हमें infections और हमारे बोड़ी को disease से resistance बनाती है मलब हमें disease होने से protect करती है चलिए अब तक हमें पता चल गया है कि हमारे बोड़ी में food का क्या use है लेकिन अब एक नया question arise होता है कि यह जो food है वो कहां से हमें प्राप्त होगा तो अगला जो topic है वो है sources of food There are the two sources of food materials First is plant and second is animals तो बच्चों हमें 2 sources से food materials मिलता है पहला जनतुओं से दूसरा हमें plants से तो हम देखेंगे कि जनतुओं से अब हमें क्या-क्या मिलता है और plants हमें क्या-क्या मिलता है First हम देखते है animals से क्या-क्या मिलता है Milk, Egg, Meat, Chicken, Fish, ETC are the products that we get from the animals तो यह सारी चीज़ें जो है कि हमें animals से मिलती है तो अब plants से कौन कौन से चीज़े मिलती है grains मिलता है, cereals मिलता है, vegetables and fruits come from the plants and plants product, right? अब बच्छो एक new term ingredients के भी सेम जानेंगे What are ingredients? Any substance or materials that are required to produce a dish are called ingredients तो बच्चो इंगेडियन्स वह substance होता है जो कि किसी भी dish को बनाने के लिए लगता है जैसे कि दाल, चावल यह सारी dish है तो चावल को हम लेते हैं चावल कैसे बनता है? चावल के लिए हमें लेना पड़ता है, water लेना पड़ता है, boiled water and rice यह सारे जो है, boiled water and rice, यह क्या कलाएंगे, ingredients कलाएंगे, right? अगला जो topic है, वह काफी interesting topic है, what do animals eat? तो इस topic में हम पढ़ेंगे, कौन सा animals क्या खाता है? क्या सारे animals एक तरग के भूजन करते हैं? बिलकुल नहीं, lion जो है, meat खाता है, rabbit जो है, plant-based product खाता है, जैसे grass हो गया, और हम लोग जो human है, animals यानि meat भी खा सकता है, और plant-based products दोनों खा सकता है, ठीक है? तो कौन क्या खाता है, जो जो उसका choice है, वह क्या कलाता है, food habit, the method of eating or choice of food followed by the living organism is called as food habit, ठीक है? तो इसे क्या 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 खाता है, food habit, यानि कौन सा animal क्या खाना पसंद करता है, जैसे lion meat खाता है, तो उसका choice क्या है, meat, जैसे क्या क्या खाता है, जैसे तर रैबिट का food habit क्या है, grass यानि plant-based product है, अपने देखा कि बच्चो डिफेरेंट इनिमाल्स जो है, डिफेरेंट पर इनिमल्स को तीन पार्ट में क्लासिफाइग किया गया है पहला हर्विवोर्स दूसरा कार्णिवोर्स और तीसरा ओम्निवोर्स तो हर्विवोर्स क्या होते हैं इनिमल्स विच फीड ऑन्द प्लांट्स और कॉल्ड हर्विवोर्स यानि वह एनिमल्स जो प्लांट्स को ख क्या कहलाते हैं हर्भी वोर्स कहलाते हैं जैसे कि काउ गोट ठीक है कार्णिवोर्स क्या होते हैं कार्णिवोर्स वह एनिमल्स होते हैं इनिमल्स विच फीड ऑन दा अजर एनिमल्स और कॉल्ड कार्णिवोर्स यानि ऐसे एनिमल्स जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं तो वह क प्लांट्स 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 प् हम खा सकते हैं क्या कराता है edible part कराता है अगला जो term है nectar sweet juices found in the flowers are known as nectar तो जो sweet juice होते हैं फ्लावर में पाए जाते हैं उन्हें क्या करते हैं nectar इसी nectar को खाने के लिए जो butterfly होती है वो जाके फ्लावर पे बैठती है या फिर bird आप देखे होगे जो की flower पे जाके बैठते हैं तो वो क्या करते हैं एक्षिलि वो उस juice को खाने के लिए उस flower पे जाते हैं बच्चो अगला जो term है sprouted seed seed which grow white thread like structure when soaked in water or called sprouted seed बच्चो आपने देखा होगी आपके घर में जब भी कोई चाना या कोई बीज जो है फुलाय जाता है उसको दो-तीन दिन वैसे ही छोड़ दिया जाता है तो उसमें कुछ trade like structures निकल जाते हैं हिंदी मुसे करते हैं अंकुरित हो जाना तो उसी क्या करते हैं sprouted seeds करते हैं तो इस वीडियो बस इतना ही इस चेप्टर का question answer चैनल पर अल्रेडी upload है जिसका link description box में दिया हुआ है आप उसे जाकर देख सकते हैं और आगे की वीडियो देखने के लिए आप हमाई चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें